वेलकम टू माई चैनल से आर सोधा टीप्स इस वीडियो में पार सेक्टर का दो स्टोक के बार में बात करेंगे जो दो कॉमपानी का जो फांडमेंटल पेरामिटर वो देखेंगे इससे समझ में आ जाएगा जे विच कॉमपानी इस बेटर तो हे गाइस वीडियो आच्छा आगे तो चैनल के लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा तो शुरू करते हैं पहले आम लोग एस जी भी एन देखेंगे एस बेडियों का फांडमेंटल देखेंगे उसके कॉमपानी में एन इस बीसी का कॉमपानी जम करेंगे जे कॉमपार करेंगे जे कॉन बेटर है त तो टेन थाउजन कोड़ और एन एच बीसी का एन इस बीसी का मार्केट कैप थोड़ा ज्यादा है बहुत ज्यादा है और स्कारेंट प्राइस एस जी बेन का 26 और एन इस बीसी का 31 में चल रहा है और फिप्टीविल हाइव और लोग देखा जाए तो तो एस बीएन का 25 और हाई देखा जाए तो 33 और एन एच बीसी का 25 लो और 37 हाई तो स्टॉक का प्राइस का कॉंप्राइजर में तो हाई और लो एक ही प्राइस में चल रहा है मदलग खुब ज्यादा डिफारेंस नहीं है यह स्टॉक का पी देखे तो 10 10.2 और एन एच बीसी का 8.85 तो जो स्टॉक प्राइस के ऊपर और बूग वैलू अगर देखें तो 33 और एन एच बीसी का बूग वैलू 34 यह भी प्राइस एंबी है और डिवीडेंट इल देखा जाए तो एन एच बीन का 8.4 और एन एच बीसी का 5.15 तो डिवीडेंट का तरफ से आगर देखा जाए तो एच स्टॉड़ा ज्यादा डिवीडेंट प्याउट करता है और रोसी रिटर्न ऑफ कापिटल एंप्लोईट 8.56 है और एन एच बीसी का 6.38 तो एच बीन का बेटर है लागबग 2% अल्मोस्ट 2% ज्यादा है और रिटर्न ऑफ इकुटी एच बीन का 7.76 और एन एच बीसी का 10.4 और रिटर्न ऑफ इकुटी आगर देखा जाए तो एन एच बीसी का लगबग 3% ज्यादा है तो एन एच बीसी में स्टॉड़ा ज्यादा मुम्मेंट और तो ठोड़ा ज्यादा रिटर्न देखा दे सकता है एसजी बेन के कमपार में और फ्याज़ बेलू दोनों का सेम है 10 दोनों का ही 10 है और पोमोटर होल्डिंग अगर SGBN का 86.8% है और NHPC का 71 तो पोमोटर होल्डिंग में SGBN बेटर कंडिशन में है और इंडस्ट्री पी दोनों सेक्टर एक ही है तो इंडस्ट्री पी सेमी है 33 33 और रिटान अब इकूटी आगर देखा जाए तो SGBN का 7.76% है और NHPC का रिटान अब इकूटी 10.4 है तो रिटान अब इकूटी एंडस्ट्री में बेटर है और कारें लाइब इस देखा जाए तो 2600 है SGBN का और इंडस्ट्री का 6600 है तो मार्केट क्यापिटेल का कॉंप्राइजमेंट में देखा जाए तो सेमी है डियाई होल्डिंग देखा जाए तो इनेज़ एस जी बेन का 4% या म्यूच्याल फांट का ओल्डिंग थोड़ा कम है और इनेज़ पीसी में 15.3% तो इनेज़ पीसी में म्यूच्याल फांट का होल्डिंग थोड़ा ज्यादा है तो अबार वाल जो दोनों में स्ट्राइब में कम्पर कर जाएगा तो लगवाक अल्मोस्ट थोड़ा कुछ डिफारेंस है लेकिन म्यूच्याल फांट और रिटान और इकूटी में देखा जाए तो एनेज़ पीस से नेगटिव रिटान और नहीं से का वान यार का रिटान देखा जाए तो फिप्टीन सेंट रिटान दिया है और exp Sauna में चल रहा है तो दो पर स्वासे है तो दोनों श्ट्राक में से ने चपी सी में थोड़ा। बेटर है। तो थोड़ा ज्यादा नहीं नेगेटिव रिटन दिया है थोड़ा रिटन दिया है। डिवीडेंट इल भी नेच पीसी का ज्याधा है। तो कमप्राइजन में अगर देखा जाए तो एने एनेच्पीसी बेटर कंडिशन में है तो दोनों आच्छी स्ट्रग है लॉंग टर्म भीव अगर इसमें दोनों स्ट्रग में होल्ड कर सकते हैं तो आच्छा खासा रिटर्न पास सकता है फ्यूचर में तो अब लोग को अग